नमस्कार दोस्तों, हमारी यूटूब चेनल क्रेजी इंडिया पर आपका हारदिक स्वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्यपन टोपिक लेकर आया हूं सरीर की बहुत सारी बीमारियों का सफाया करने के विशे में और आपको स्वस्थ बनाने के विशे में दूद रोटी, खाने के फायदे जानकर आप हेरान रह जाएंगे दोस्तों, आज हम आपके लिए जो जानकारे लाई हैं वो है दूद रोटी खाने के फायदे आपको ये सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा और सोच रहे होंगे कि ये कैसा टोपिक है मगर आप विश्वास रखें, ये बहुत ही अजमाया हुआ और हमारी सेहत से जुड़ा हुआ बहुत ही लाजवाब देशी नुसका है जिससे आपके सरीर को बहुत ही हैरान कर देने वाले फायदे मिलते हैं कहीं बार रात को जब सब खाना खा लेते हैं तो रोटी बच जाती है और सुबह या तो हम इसको फैंक देते हैं या फिर कुट्टो आदी को डाल देते हैं मगर हम आपको ये बता दें कि आप रात की बची हुई रोटी फैंके नहीं सुबह आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं अपनी सरीर को सुष्थ रखने के लिए और बहुत सारे बीमारियों को दूर करने के लिए सुबह आप इसका इस्तमाल करें फिर देखें आपके सरीर को क्या-क्या फाइदे मिलते हैं वैसे भी अगर हम दिन बर चाहें कुछ भी खा लें मगर हमारा पेट सिरफ रोटी से ही भरता है क्योंकि रोटी में फाइबर बहुत जादा मातरा में होता है और जिससे भोजन को पचाने में हमें बहुत अधिक मदद मिलती है और हमारा पेट भी भरा भरा रहता है अगर हम रात की बची हुई रोटी को सुबह दूद के साथ खाएं तो इससे हमें बहुत ही अधिक फाइदा मिलता है और हमारी सेहत भी सही रहती है पहले बड़े बजुर्ग हमेशा रात की बची हुई रोटी को सुबह दूद में डालकर या दूद उबालकर खाते थे जिससे उनका स्वास्ति ठीक रहता था दूद रोटी आपने बच्पन में बहुत खाई होगी और कुछ लोग इसे आज भी खाना बहुत पसंद करते हैं अगर आप इसे आज भी खाना पसंद करते हैं तो यह आप के लिए बहुत अधिक फाईदे मन्द है अभी तक आप इसके मजे के लिए इसको खाते थे परन्तु आज हम आपको क्रेजी इंडिया की तरफ से दूद रोटी खाने के फाइदे बताएंगे जिनको सुनकर आप दंग रह जाएंगे तो आईए दोस्तों जानते हैं दूद रोटी खाने के हेरान करतेने वाले फाइदे बोजन को पचाएं साबूत अनाज से बनी रोटी सेहत के लिए बहुत अधिक फाइदेबंद होती हैं इसके बहुत सारे फाइदे होते हैं अगर आप रोजाना दिन में दो से तीन बार रोटी खाते हैं इसमें काफी मातरा में फाइबर पाये जाता है जो भोजन को पचाने में काफी मदद करता है अगर आपके पेट समंदी समश्याए हैं तो वह इस रोटी को खाने से दूर हो जाएंगे अनर्जी दे आज भी ग्रामिन इलाकों में दोद के साथ बासी रोटी खाना सब का मनपसंद नास्ता होता है और गाओं के लोगों में अनर्जी भी बहुत होती है गर्मियों में तो खासकर लोग इसे खाना पसंद करते हैं इन बासी रोटी को खाने से सरीर को काफी हद तक फाइदा मिलता है और ताकत मिलती है वह हमारी अनर्जी बनी रहती है बलड प्रेसर बलड प्रेसर की समश्या आज कल दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही है बासी रोटी खाने से हाई बलड प्रेसर की समश्या दूर होती है रोजाना सुबे ठंडे दूद के साथ दो रोटी खाने से सरीर का रक्त चापसं तोलित रहता है इसके इलावा जादा गर्मी के मौसम में भी इसका सेवन करने से सरीर का तापमान सही रहता है और आपका बलड प्रेसर कंट्रोल में रहता है डाइबटीज जिन लोगों को डाइबटीज के परिशानी होती है उन्हें हर रोज फीके दूद के साथ बासी रोटी का सेवन करना चाहिए इससे उनकी सुगर कंट्रोल में रहती है और आपकी सुगर की बिमारी भी सही रख हो जाएगी इसके अगर आप रोजाना सेवन करते हैं तो पेट की समझ्या दूद के साथ बासी रोटी खाने से पेट की हर त्रहें की समझ्या ठीक हो जाती है जैसे कबच, एसिडिटी आदी रोज सुबे इसका सेवन करने से एसिडिटी की परिशानी का हमें कभी सामना नहीं करना पड़ता और हमारी पाचन सक्ति भी बढ़ती है इस से पेट समंधी समस्या का निवान होता है दूबली पंद से नीजात बासी रोटी को दूद में डालकर खाने से हमारी हेल्थ से जूडी समस्या का हल हो जाता है और हम बहुत सारी बीमारियों से बच जाते हैं और इसको खाने से कई लोग जो दूबले पतले होते हैं उनका सरीद भी भर जाता है इसलिए अगर आप दूबले बनके सिकार हैं तो आप इसका सेवन आज से ही सुरू कर दें तो दोस्तो देर किस बात की है आप भी जब भी कभी रात को रोटी बच जाए तो उसको फैंके नहीं बलकि सुबह उसको दूद के साथ मिक्स करके उसका सेवन करें और फिर उसके कमाल देखें आपकी बहुत सारी बिमारें आपसे सरीर के आपके सरीर से कैसे गायब हो जाएंगी चूमंतर के दर हैं और आपको स्वस्त बना देंगी दोस्तो आप इस जानकारी को समाचत में अधिक सेदिक सेर करें जिससे सबी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फाइदा उठासकें तो दोस्तों यह थी हमारी विडियो दूद रूटी खाने के फाइदे जानकर आप हिरान रह जाएंगे अगर आपको हमारी विडियो अच्छी लगे को सुखने बना सकते हैं और सुखने जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तो